नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। कांग्रेस नेता राहुल गांधी दो दिन के मणिपुर दौरे पर इंफाल पहुंचे हैं। इस बीच इंफाल से बिष्णुपुर जाते समय कांग्रेस नेता राहुल गांधी के काफिले को पुलिस ने रोक दिया। काफिला रोके जाने के बाद राहुल गांधी अब वापस इंफाल एयरपोर्ट जा रहे हैं और वहां से वे हेलीकॉप्टर से पूर्व निर्धारित कार्यक्रम में जाएंगे। बिष्णुपुर के एसपी हेसनाम बलराम सिंह ने काफिला रोके जाने के बाद हुए बवाल पर कहा कि जमीनी स्थिति को देखते हुए हमने राहुल गांधी को आगे बढ़ने से रोक दिया। उन्होंने कहा कि उन्हें हेलीकॉप्टर के माध्यम से चुराचांदपुर की यात्रा करने की सलाह दी है। एसपी ने कहा कि जिस राजमार्ग से राहुल गांधी गुजर रहे थे उस पर ग्रेनेड हमले की संभावना है। उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने उन्हें सड़क मार्ग से जाने की अनुमति नहीं दी। अधिकारियों ने कहा कि यह कदम इसलिए उठाया गया क्योंकि जिस मार्ग पर राहुल गांधी यात्रा कर रहे थे उस पर महिला प्रदर्शनकारियों की भारी भीड़ थी। एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि हमें ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति की आशंका है और इसलिए एहतियात के तौर पर काफिले को बिष्णुपुर में रोकने का अनुरोध किया गया। राहुल गांधी आज सुबह इंफाल पहुंचे और अब चुराचांदपुर जाएंगे, जहां उनकी राहत शिविर का दौरा करने और जातीय संघर्ष से विस्थापित लोगों से मिलने की योजना है। बता दें कि इस साल मई में जातीय संघर्ष शुरू होने के बाद से लगभग पचास हजार लोग राज्य भर में तीन सौ से अधिक राहत शिविरों में रह रहे हैं। मणिपुर में meitei समुदाय की अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग के विरोध में तीन मई को पहाड़ी जिला में आदिवासी एकजुटता मार्च आयोजित किए जाने के बाद झड़पें शुरू हुई थी।